हेलो हेलो डियर स्टूडेंट्स, अभी हम कर रहे हैं RS Aggarwal जी की 9th Class Math की बुक एक्सरसाइज 2 MCQ Polynomials chapter का नाम है और इस एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 26 अभी हम कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 26 में क्या है वो देखिए, समझिए। The zeros of polynomial p x equal to two x square plus seven x minus four are. इस पॉलिनोमियल के जीरोज कित-, आ, कौन कौन से हैं? क्या ये वाला पेयर है, ये दो है, या ये वाला पेयर है, ये दो, या ये वाला पेयर, या ये वाला पेयर? तो ए बी सी और डी में से राइट ऑप्शन कौन सा होगा? तो जैसे कि आपने क्वेश्चन नंबर 24 में, क्वेश्चन नंबर 25 में भी ऐसा ही किया है, तो मैं फिर से यही बात कहूँगा, अगर आपको समझ में आ गया है ऊपर वाले दोनों क्वेश्चन तो ये खुद करने की कोशिश कीजिए। फिर भी कोई डाउट हो तो वीडियो कंटिन्यू कीजिए, ठीक है। तो आपको two x square plus seven x minus four है। Splitting the middle term method हम इस्तेमाल करेंगे। मिडल टर्म को स्प्लिट करके और फिर इसके फैक्टर्स निकालेंगे, फिर उनको जीरो के सामने पुट करेंगे और हमें फिर वो जीरोस मिल जाएगी। ए की वैल्यू देखें तो आपको यहाँ पर 2 है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट। बी की वैल्यू एक्स का कोफिशिएंट होता है जो कि प्लस का 7 है। सी की वैल्यू देखें, कांस्टेंट टर्म होती है जिसमें एक्स होता ही नहीं है, वो है माइनस का 4, ठीक है। अब आपने ए सी की वैल्यू निकालनी है। ए की वैल्यू है 2 और सी की वैल्यू है माइनस फोर। टू मल्टीप्लाई माइनस फोर आपको मिलता है माइनस का एट। अब माइनस एट मिल गई, नेगेटिव वैल्यू है तो सब्ट्रैक्ट करने पर आपको मिलना चाहिए 7, राइट। तो इसके फैक्ट, अ, दो फैक्टर लेते हैं, पहले वन इंटू एट, वन से स्टार्ट करते हैं। वन इंटू एट क्या होता है, एट होता है। मल्टीप्लाई करने पर 8 आ रहा है और सब्ट्रैक्शन करने पर एट माइनस वन सेवन आ रहा है। तो ये आपके काम का है, क्योंकि सब्ट्रैक्शन का कॉन्सेप्ट है इसलिए एक का निशान प्लस का होगा और एक का मा-, निशान जो होगा माइनस का होगा। कौन सा प्लस का कौन सा माइनस का, तो जो बी का निशान है वो बड़ी वैल्यू का होगा जो कि यहाँ पर 8 है, और दूसरे का होगा डिफरेंट साइन यानी कि नेगेटिव ये वाला। दोनों के साथ एक्स लगाएंगे तो एट एक्स माइनस में एक्स ये हो गया, one into x x, eight into x eight x. ये मिडल टर्म हमने स्प्लिट कर दिया, two x square plus eight x minus का एक्स माइनस का फोर। इन दोनों में से एक तो 2 कॉमन आ रहा है और एक एक्स स्क्वायर और एक्स में से एक्स कॉमन आ रहा है। इन दोनों के अंदर से देखें तो माइनस वन कॉमन आ रहा है। टू एक्स कॉमन ले इसके अंदर से, तो टू एक्स स्क्वायर के अंदर से 2 ले लिया बाहर और एक्स स्क्वायर में से एक्स ले लिया, बचा सिर्फ यहाँ पर एक एक्स।
फोर में सॉरी एट में से टू टू कॉमन ले तो फोर बचता है और एक्स ले चुके हैं तो एक्स बाहर अब और कुछ नहीं बचा, सिर्फ फोर बचा है यहाँ पर। इन दोनों में से माइनस वन कॉमन लेंगे तो माइनस बाहर आ जाएगा, ये प्लस हो जाएगा। इसमें से माइनस कॉमन लिया तो ये माइनस वाला प्लस हो जाएगा और फोर आ गया। दोनों सेम है, आपका आंसर बिल्कुल ठीक है, सही जा रहे हो आप। अब x प्लस फोर कॉमन लेंगे इसके अंदर से और इसके अंदर से, तो इसमें से बचा टू एक्स और इसमें से बचा माइनस का वन। इनको आपने जीरो के सामने पुट करना है। X प्लस फोर को जीरो के सामने पुट करते हैं, x की वैल्यू आती है माइनस फोर, प्लस फोर है, इधर जाके माइनस का हो गया। टू एक्स माइनस वन को जीरो के सामने पुट करो, टू एक्स की वैल्यू आती है माइनस वन, उधर जाके प्लस का हो गया वन, और एक्स की वैल्यू आ गई वन बाई टू। तो minus four one by two कौन से वाला है? ये वाला है, इसलिए सी जो है आपका राइट ऑप्शन है। होप सो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट रहे तो आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अब आपने करना क्या है, आपने करना वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब, शेयर कीजिए अपने दोस्तों से ताकि वो भी इससे फ़ायदा ले सके। कमेंट करना है आपने, मैं जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा मैं आपकी प्रॉब्लम को सोल्व करूँगा। बेल आइकन के बटन को दबाना नहीं भूलिएगा, साथ साथ ऑल पर भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। तो thank you students for watching your own video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम करेंगे नेक्स्ट कोई solution. Always have a great time, bye.